प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली एच लूंग के साथ हुई मुलाकात। इस दौरान दोनों देशों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के लिए करीब चौदह समझौतों पर हुए हस्ताक्षर। पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में टला एक और बड़ा हादसा। निर्माणाधीन फ्लाईओवर की सड़क पर गिरी प्लेट, किसी के हताहत होने की नहीं सूचना, जांच के दिए गए आदेश। गुजरात ए टी एस को मिली बड़ी कामयाबी, मुंबई बम धमाकों का आरोपी अहमद मोहम्मद हुआ गिरफ्तार। जम्मू कश्मीर में फिदायीन हमले की खुफिया एजेंसी ने जताई आशंका, हाई अलर्ट जारी। किसान आज से दस दिनों की हड़ताल पर, सड़कों पर प्रदर्शन करते हुए फैलाया दूध और सब्जियां। पेट्रोल डीजल के बाद गैस सिलेंडर हुआ महंगा। दिल्ली में सब्सिडी वाला सिलेंडर दो रुपये चौंतीस पैसे और बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर अड़तालीस रुपये हुआ महंगा। प्रवर्तन निदेशालय ने बी सी सी आई एन श्रीनिवासन, ललित मोदी पर लगाया एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए से ज्यादा का जुर्माना। इन लोगों पर यह जुर्माना दो हज़ार नौ में हुए I P L के दौरान फेमा कानून के कथित उल्लंघन के लिए लगाया गया। बॉलीवुड की अभिनेत्री नरगिस दत्त का आज है जन्मदिन। नरगिस ने अपने चार दशक के फिल्मी करियर में तकरीबन पचपन फिल्मों में किया काम। उनका जन्म एक जून उन्नीस सौ उनतीस को पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुआ। बॉलीवुड के अभिनेता आर माधवन का आज है जन्मदिन। उनका जन्म एक जून को जमशेदपुर में हुआ। आज जारी होगा राजस्थान बोर्ड बारहवीं के आर्ट का रिजल्ट। बोर्ड पहले ही कर चुका बारहवीं के साइंस और कॉमर्स के नतीजे जारी।